स्टूडियोज में मेरे सहयोगी वरुण मेरे साथ जुड़ चुके हैं। वरुण, आपसे दो सवाल। पहला तो ये, क्योंकि रिजल्ट सीजन है, कल बहुत अहम नंबर्स निकल कर आए हैं, पहले तो उसका विश्लेषण हमारे दर्शकों को दे दीजिए।
राइट, Good morning.
Good morning.
सबसे पहले एक्सिस बैंक नतीजे अच्छे, और हमने वैसे भी अनुमान लगाया था कि नतीजे अच्छे रहेंगे, तो हर पैमाने पे नतीजे अच्छे, और आईसीआईसीआई बैंक के बाद तो लोगों को लगा ही था अच्छे नतीजे आएंगे। यहाँ देखिए आप, एनआईआई करीब 10% के आसपास क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ोतरी देखने मिली। साल दर साल करीब 17% के आसपास की बढ़ोतरी हुई है। 8,120 करोड़ का अनुमान था, 8,653 करोड़ के आसपास ही आया है। मुनाफा 3,600 करोड़ पे आया है, 3,100 करोड़ के आसपास का अनुमान था। प्रोविजनिंग में अच्छी खासी गिरावट हुई है, करीब करीब 1335 करोड़ के आसपास प्रोविजनिंग आई है। तो यहां से मदद मिली। ग्रॉस एनपीएस सुधरे हैं 3.53 से कम होकर 3.17। लोन ग्रोथ जो है साल दर साल करीब 17% के आसपास की रही है। तो हर पैरामीटर पे एक्सिस बैंक के नतीजे एटलीस्ट अच्छे हैं। लेकिन एसबीआई कार्ड्स यहाँ पे बिलो एस्टिमेट से, इंटरनल्स थोड़े बहुत स्ट्रांग है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो नतीजे थोड़े अनुमान से कमजोर है। कुल रेवेन्यूज 20% बढ़े हैं, मुनाफा अगर आप देखेंगे तो 84% बढ़ा है, हालांकि 430 करोड़ का अनुमान था, 386 करोड़ पे आया है। नेट इंटरेस्ट मार्जिन 14.5% से गिर के 14%, लेकिन ग्रॉस एनपीएस में कमी हुई है 3.36% से गिर के 2.4%। आईएक्स स्ट्रॉन्ग नंबर्स है, ऑलमोस्ट इन लाइन है। रेवेन्यू जो है 38% बढ़े हैं, मार्जिन 81.6% से बढ़ के 84.2%, हालांकि ये अनुमान से कम है। मुनाफा जो है 38% बढ़ा है, अनुमान के मुताबिक 80 करोड़ के आसपास ही आया है। एक रुपए प्रति शेयर के इंटरिम डिविडेंड का ऐलान कंपनी ने किया है 4 फरवरी को, जिसकी रिकॉर्ड डेट है। दीपक नाइट्रेट मिस है इस कंपनी के नतीजे, रेवेन्यूज 39% बढ़े हैं, अनुमान से बेहतर, लेकिन मार्जिन देखिए 27.1% से गिर के 20.4%, 25% का अनुमान था, मुनाफा 12% बढ़ा है 242 करोड़, लेकिन अनुमान से कम। रैमको सीमेंट, यहां नतीजे काफी कमजोर नजर आ रहे हैं। रेवेन्यूज 16% बढ़े हैं, लेकिन एबिटा मार्जिन देखिए 29.6% से बढ़ गिर के सीधे 14.9%, जबकि 24% का अनुमान था। मुनाफा 59% गिरा है। तो हर पैमाने में कहीं ना कहीं इस कंपनी के नतीजे जो है वो कम है। श्रीराम ट्रांसपोर्ट वीक नंबर्स है, टोटल इनकम 9% बढ़ी है, लेकिन मुनाफा देखिए 6.5% गिरा है। ग्रॉस एनपीएस बढ़ गए हैं 7.8% से बढ़कर करीब 8.4%। इंडिया मार्ट इंटरमेश रेवेन्यूज करीब 3% बढ़े हैं, मार्जिन्स गिरे हैं 46% से गिर के 42% के आसपास। इसके अलावा कंपनी का जो मुनाफा है उसमें भी 14% के आसपास की गिरावट हुई है। एक कंपनी में इन्होंने करीब 7.5% के आसपास की स्टेक जो है वो खरीदी है। ब्रांड नेम जो है वो एम वन एक्सचेंज है, जिसमें इन्होंने हिस्सा खरीदा है। तो इसके चलते भी एक्शन होगा, लेकिन नतीजे जो है थोड़े बहुत कम, कमजोर है।
ओके, चलिए वरुण, आपने ये तो बता दिया कि कल बाजार बंद होने के बाद किस प्रकार के नंबर्स दिखे। आज भी कुछ महत्वपूर्ण नंबर्स का दिन है एंड स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन कैसा है?
ऑटो कंपनी यहाँ नजर रखेगी, मारुति अपने नतीजे घोषित करेगी तो देखना होगा क्या होता है वहां पे। इसके अलावा सिप्ला, Nifty में ये कंपनियां है जो अपने नतीजे घोषित करेगी, दोनों 1 से 3 बजे के बीच में आने वाले हैं। एफएनओ में Can Fin Homes, Federal Bank, Pidilite, SRF, Torrent Pharma, United Spirits जो है अपने नतीजे घोषित करेगी।
Zomato कल का सबसे चर्चित स्टॉक, आज इसका प्राइस बैंड रिवीजन कर दिया गया है, 20% से कम होकर अब ये 10% हो गया, याद रखिएगा। आईएफसीआई इक्विटी के जरिए फंड जुटाने पर बोर्ड की बैठक है। एलएनटी टेक इंटरिम डिविडेंड है दस रुपए प्रति शेयर का, तो वो आपको एडजस्टमेंट आज देखने मिलेगा। भारती एयरटेल इक्विटी शेयर जारी करने पर बोर्ड विचार करने वाला है, 28 जनवरी को बोर्ड की बैठक है। वोडाफोन कंपनी ने अपने एनालिस्ट कॉल में कुछ अपडेट्स दिए जिसमें उन्होंने कहा है कि इस साल फिर से कंपनी जो है वो टैरिफ हाइक करने वाली है और जो फंड रेजिंग के प्लान्स थे वो मार्च तक पूरे होने का ये अनुमान लगा रहे हैं। कोटक बैंक, कोटक बैंक और भारत पे के जो सी को फाउंडर है उनके बीच में जो विवाद था उस पर अब सेबी जांच करेगी। नायका के आईपीओ के फंडिंग को लेकर जो विवाद था उस पर अब सेबी जांच करेगी, इस तरह की खबरें आ रही है। लिंडे इंडिया लुधियाना में 264 टन के प्रति डे की क्षमता के साथ जो एयर सस्पेंशन यूनिट है वो लगाने वाली है कंपनी, करीब 152 करोड़ के आसपास का निवेश करेगी। दिसंबर 2023 में ये प्लांट की शुरुआत होगी। कंट्रोल प्रिंट यूएसएफडीए से तीन प्लाई सर्जिकल मास्क की बिक्री को यहाँ इस कंपनी को मंजूरी मिली है। टाटा ग्रुप पे नजर रखिएगा क्योंकि खबरें ये आ रही है कि एयर इंडिया का जो विनिवेश है उसकी प्रक्रिया 27 जनवरी तक पूरा होने का अनुमान लगाया जा रहा है। और लक्स इंडस्ट्रीज यहाँ पे खास नजर रखिएगा क्योंकि सेबी ने लक्स इंडस्ट्रीज के इंडी, आ, इन, इस, इस कंपनी के कुछ लोग हैं उनके ऊपर इनसाइडर ट्रेडिंग का मामला जो है वो सामने निकल के आया है। करीब 14 लोग हैं जिनके ऊपर पाबंदी लगाई गई है, जिसमें इस कंपनी के प्रमोटर और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो है वो भी शामिल है। तो इस काउंटर पे आज गिरावट हो सकती है, नजर रखिएगा इस काउंटर पे।
वेरी वेल वरुण, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, बताने के लिए कि कल किस प्रकार के नंबर्स एंड ऑफ कोर्स आज स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन कहां दिखेगा।